Hello and welcome back to channel Vasan guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो bsc nursing का syllabus है वो रिवाइज हो चुका है। पिछले कुछ दिनों में INC ने अपना जो syllabus है bsc nursing का वो चेंज किया है, तो उसमें क्या-क्या चेंजेस आए हैं ये सभी हम discuss करने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो Semester Pattern INC ने लाया है bsc nursing के इस, अ, syllabus में, तो उस सेमेस्टर में कौन से सब्जेक्ट्स है, कितने सब्जेक्ट्स है और, अ, ये सभी चीज़ें हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं syllabus के बारे में, जो bsc nursing का INC के द्वारा नया syllabus आया है तो उस syllabus के बारे में हम बात कर रहे हैं। INC इसे कहता है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम और, अ, सेमेस्टर सिस्टम। तो ये चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम है, ये सेमेस्टर सिस्टम है। पहले जो syllabus था वो एनुअल पैटर्न में था, मतलब एनुअली एग्जाम्स होने के और कुछ, अ, सब्जेक्ट्स होते थे। अगर आपको जानना है कितने सब्जेक्ट्स है bsc nursing में तो उसके रिलेटेड हमने वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हो। तो ये जो syllabus है नया वो एक, अ, सेमेस्टर बेस्ड पैटर्न यहाँ पर INC ने बनाया है। तो ये जो Semester Pattern है इसमें सब्जेक्ट्स कितने हैं और सेमेस्टर्स कितने हैं हम ये देखने वाले हैं। देखा जाए तो ये कुछ, अ, कोर कॉम्पिटेंसीज पर ये syllabus, अ, बेस्ड है। यहाँ आपको फाउंडेशनल कोर्सेज सीखने को मिलेंगे, कोर्स, कोर्सेज सीखने को मिलेंगे, उसके अलावा कुछ इलेक्टिव कोर्सेज है जो आपको सीखने को मिलेंगे। तो, अ, दोस्तों अगर देखा जाए पहले जो, अ, ओल्ड syllabus था या फिर ये जो अभी का syllabus है, अ, उस syllabus में आपको अबाउट 16 टू 17 सब्जेक्ट्स, अ, सीखने होते थे bsc nursing के पूरे 4 साल में। लेकिन ये जो नया syllabus है उस नए syllabus में आपको अबाउट 30 टू 31 सब्जेक्ट्स है जो आप कंप्लीट करते हो 4 साल में, और इन 4 साल में 8 सेमेस्टर्स होते हैं, 8 सेमेस्टर, और इन 8 सेमेस्टर्स में ये सभी सब्जेक्ट्स आपको सीखने होते हैं, कंप्लीट करने होते हैं। हालांकि यहाँ पर इलेक्टिव मतलब कुछ चॉइसेस है, क्या चॉइसेस है, कौन से सब्जेक्ट्स में चॉइसेस है, सभी चीज़ें हम किसी और वीडियो में discuss करने वाले हैं। हम देखते हैं सेमेस्टर्स में सेमेस्टर के अकॉर्डिंग कितने सब्जेक्ट्स है हर एक सेमेस्टर में। सबसे पहले बात करते हैं सेमेस्टर फर्स्ट। तो फर्स्ट सेमेस्टर में है general science, communicative English, applied sociology and psychology, उसके अलावा applied anatomy and physiology, and आप यहाँ पर सीखते हो नर्सिंग फाउंडेशन फर्स्ट। तो, अ, फर्स्ट सेमेस्टर में आप ये 5 सब्जेक्ट, अ, सीखते हो। बात करते हैं सेकेंड सेमेस्टर की, तो सेकेंड सेमेस्टर में 6 सब्जेक्ट जो आप, अ, सेमेस्टर में सीखते हो सेकेंड सेमेस्टर में वो है, अ, अप्लाइड बायोकेमिस्ट्री। उसके बाद 7 सब्जेक्ट है ये आप सेकेंड सेमेस्टर में सीखते हो, that is applied nutrition and dietetics. अगर आप देखा जाए, अ, पहले पुराने syllabus में तो बायोकेमिस्ट्री और न्यूट्रिशन ये जो था ये दोनों कंबाइन करके आपको सिखाया जाता था, लेकिन, अ, नए पैटर्न में, अ, ये अलग-अलग सब्जेक्ट्स, अ, हुए हैं। उसके बाद जो अगला सब्जेक्ट है वो है nursing foundation second. Nursing foundation second भी आप यहाँ पर, अ, सीखते हो। Then जो लास्ट सब्जेक्ट है इस सेकेंड सेमेस्टर में वो है introduction to community health nursing. तो फिर से ये देखिए, introduction to community health nursing including some environmental sciences. तो इस सब्जेक्ट में आप कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का एंटायर सब्जेक्ट नहीं सीखने वाले हो, बस कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट यहाँ पर इस सेकेंड सेमेस्टर में आप कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का सीखने वाले हो। देखते हैं third semester. So third semester में जो सब्जेक्ट है सबसे पहले है अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी, और अप्लाइड माइक्रोबायोलॉजी में इसके साथ है इन्फेक्शन कंट्रोल। तो इन्फेक्शन कंट्रोल जो पहले सिलेबस में और पुराने सिलेबस में भी माइक्रोबायोलॉजी में इन्फेक्शन कंट्रोल सभी चीज़ें मिक्स थी, तो यहाँ पर माइक्रोबायोलॉजी और इन्फेक्शन कंट्रोल भी आपको सीखने को मिलेगा, इंक्लूडिंग सेफ्टी। नेक्स्ट सब्जेक्ट है फार्माकोलॉजी फर्स्ट, उसके बाद है पैथोलॉजी फर्स्ट। तो पुराने सिलेबस में फार्माकोलॉजी और पैथोलॉजी मिक्स हुए करते थे, कंबाइन हुआ करते थे, लेकिन इस नए सिलेबस में फार्माकोलॉजी फर्स्ट है, सेपरेटली आपको सीखना है। आ, उसके बाद पैथोलॉजी फर्स्ट है, वो भी आप सेपरेटली सीखते हो। आ, अगला सब्जेक्ट है अडल्ट हेल्थ नर्सिंग, मतलब मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, और इस थर्ड सेमेस्टर में ये होगा फर्स्ट, मतलब अडल्ट हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट, मतलब मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग फर्स्ट। और यहाँ पर आप इंटीग्रेटेड पैथोफिजियोलॉजी भी सीखोगे, मतलब जो भी डिसीज कंडीशंस आप मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग या फिर अडल्ट हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट में सीखने वाले हो, उनके आप पैथोफिजियोलॉजी भी यहाँ पर सीखने वाले हो। तो ये सब्जेक्ट्स है। और उसके अलावा एक काफ़ी इंटरेस्टिंग और नया सब्जेक्ट आप यहाँ पर सीखने वाले हो जो थर्ड सेमेस्टर में, वो है professionalism, professional values and ethics including bio ethics. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है थर्ड सेमेस्टर में ये चीज़, जहाँ पर आपको नर्सिंग के प्रोफेशन के नए वैल्यूज सीखने को मिलेगी और इवेंचुअली आप यहाँ पर आपका personality development as a professional nurse भी यहाँ पर होगा। तो ये सब्जेक्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे लग रहा है। आपको कौन सा सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बता सकते हो। आप देखते हैं फोर्थ सेमेस्टर। फोर्थ सेमेस्टर में जो सबसे पहला सब्जेक्ट है वो है फार्माकोलॉजी सेकेंड। उसके अलावा यहाँ पर फिर से आप पैथोलॉजी सेकेंड सीखते हो, लेकिन इस फोर्थ सेमेस्टर में पैथोलॉजी के साथ जेनेटिक्स भी है। सो, यहाँ पर पैथोलॉजी सेकेंड एंड जेनेटिक्स आप सीखते हो। uh, उसके अलावा अडल्ट हेल्थ नर्सिंग सेकेंड होगा यहाँ पर, मतलब एम एस एन सेकेंड होगा यहाँ पर। और यहाँ पर अडल्ट हेल्थ नर्सिंग इस सेकेंड में जीरियाट्रिक्स कंडीशन है, मतलब जो भी ओल्ड एज रिलेटेड कंडीशन है वो यहाँ पर आप इस फोर्थ सेमेस्टर में सीखने वाले हो। uh, उसके अलावा है educational technology and nursing education. ये जो पुराना सिलेबस था वहाँ पर कम्युनिकेशन एजुकेशन टेक्नोलॉजी ये सब्जेक्ट हुआ करता था सेकेंड ईयर में, तो ये कुछ उसी रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पर उसका नाम चेंज किया गया है education technology and nursing education. तो ये हुआ फोर्थ सेमेस्टर के बारे में। अब बात करते हैं फिफ्थ सेमेस्टर के बारे में। तो फिफ्थ सेमेस्टर में आप सबसे पहले सीखते हो चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग, मतलब पीडियाट्रिक्स। तो चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट आपको फिफ्थ सेमेस्टर में सीखने मिलता है। उसके बाद मेंटल हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट आप यहाँ पर सीखते हो। Then there is nursing management and leadership. तो ये जो नर्सिंग मैनेजमेंट और लीडरशिप हुआ करता था, ये एक सब्जेक्ट हुआ करता था फाइनल ईयर में, नर्सिंग मैनेजमेंट सर्विसेज, तो वहाँ पर लीडरशिप एक टॉपिक हुआ करता था और ये सभी चीज़ें आप वहाँ पर सीखते थे। तो वो सब्जेक्ट यहाँ पर आप फिफ्थ सेमेस्टर में सीखने वाले हो, नर्सिंग मैनेजमेंट एंड लीडरशिप। उसके अलावा अगला जो सब्जेक्ट है वो है नर्सिंग रिसर्च एंड स्टैटिस्टिक्स। तो पिछले ओल्ड सिलेबस में नर्सिंग रिसर्च और स्टैटिस्टिक्स ये फाइनल ईयर में हुआ करता था, लेकिन ये आप फिफ्थ सेमेस्टर में है। उसके अलावा है हेल्थ और नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स एंड टेक्नोलॉजी। पिछले ओल्ड सिलेबस में फाउंडेशन ऑफ नर्सिंग में एक छोटा टॉपिक हुआ करता था नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स के बारे में, जो काफ़ी टीचर्स या फिर जो काफ़ी कॉलेजेस में सिखाया नहीं जाता था। मुझे भी ये सिखाया नहीं गया था। तो जब मैं सिखा रहा था मेरे स्टूडेंट्स को तो ये चीज़ें मैंने सिखाई थी, तो वहाँ पर ये एक छोटा टॉपिक हुआ करता था नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स के बारे में। तो लेकिन अब ये नर्सिंग इंफॉर्मेटिक्स और ये जो टेक्नोलॉजी ये एक सब्जेक्ट बनकर आया है, यहाँ पर ये कोर्स बनकर आया है जो आप यहाँ पर इस सेमेस्टर में सीखने वाले हो। उसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट, एक और इंटरेस्टिंग कोर्स यहाँ पर आप सीखने वाले हो, वो है introduction to forensic nursing and Indian law. तो जो इंटरेस्टेड लोग थे लॉ के रिलेटेड, जिनको फॉरेंसिक में इंटरेस्ट था, तो वो सभी चीज़ें आप यहाँ पर भी आ, सीखने वाले हो। तो ये जो नया सिलेबस है, नया पैटर्न है, काफ़ी इंटरेस्टिंग बनते जा रहा है। अब बात करते हैं सिक्स सेमेस्टर की। तो सिक्स सेमेस्टर में आप चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग सेकेंड सीखते हो। आ, उसके अलावा मेंटल हेल्थ नर्सिंग सेकेंड आप यहाँ पर सीखने वाले हो। एंड then यहाँ पर नया एक और सब्जेक्ट आता है, वो है community health nursing first including epidemiology. तो introduction to community health nursing आप पहले आ, आपने पिछले सेमेस्टर्स में देखा था, वहाँ पर था, बस वहाँ पर सिर्फ इंट्रोडक्शन था, लेकिन यहाँ पर community health nursing first proper subject होगा इंक्लूडिंग एपिडेमियोलॉजी। एंड उसके अलावा यहाँ पर आप सीखने वाले हो मिडवाइफरी, ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनेकोलॉजी। तो मिडवाइफरी या फिर ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनेकोलॉजी ये पिछले ओल्ड सिलेबस में आपको थर्ड ईयर के कुछ लाइक कुछ समय तक था, मतलब इसके ऑब्स्टेटिक्स और गायनेकोलॉजी के थर्ड ईयर में Uh, सिर्फ मिड टर्म तक एग्जाम हुआ करते थे और फाइनल एग्जाम इसके फोर्थ ईयर में आपको सब कुछ सिखाया जाता था और उसके फाइनल एग्जाम्स हुआ करते थे। तो यहाँ पर आपको सिक्स सेमेस्टर में मिडवाइफरी या फिर ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनेकोलॉजी सब्जेक्ट सीखने को मिलता है। अब बात करते हैं सेवेंथ सेमेस्टर की। तो सेवेंथ सेमेस्टर में आपको यहाँ पर सिर्फ दो सब्जेक्ट सीखने को मिलते हैं और यह जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है नर्सिंग के लिए वो वो है community health nursing second and obstetrics and gynaecology या फिर मिडवाइफरी सेकेंड। तो देखा जाए तो फाइनल ईयर में पहले हुआ करता था कि आपको चार सब्जेक्ट्स हुआ करते थे, ये दो subject community health nursing second और OBGY obstetrics and gynaecology and उसके साथ मैनेजमेंट सर्विसेज हुआ करते थे एंड then आपको रिसर्च और स्टैटिस्टिक्स हुआ करता था। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात ये की गई है कि सेवेंथ सेमेस्टर में बस ये दो सब्जेक्ट्स रखे हैं और इन दो सब्जेक्ट्स जो काफ़ी वास्ट है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो स्टूडेंट्स इन सब्जेक्ट्स को अच्छी तरीके से सीख सकते हैं, ब्रॉडली सीख सकते हैं और सब कुछ जो इन छोटी छोटी चीज़ें ये सब कुछ यहाँ पर सीखते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है इस सेमेस्टर में। अब बात करते हैं फाइनल सेमेस्टर। तो एट्थ सेमेस्टर जो है वो बस इंटर्नशिप है, मतलब इस एट्थ सेमेस्टर में आप बस इंटर्नशिप करते हो। तो ये जो सेमेस्टर होगा यहाँ पर यहाँ पर इंटेंसिव प्रैक्टिकल होगा, सभी चीज़ों का प्रैक्टिकल आपको यहाँ पर किया जाएगा। उसके अलावा रेसिडेंसी पोस्टिंग भी आपको मिलेगी। तो इस तरीके से आठ सेमेस्टर है जहाँ पर आ, सात सेमेस्टर तक आप सभी सब्जेक्ट्स सभी कोर्सेज सीखते हो, जिसमें फाउंडेशनल कोर्सेस है, कोर कोर्सेस है और कुछ इलेक्टिव कोर्सेस है। और फाइनल जो सेमेस्टर है एट्थ सेमेस्टर, वहाँ पर आप इंटर्नशिप करते हो, इंटर्नशिप प्रैक्टिकल मिलता है एंड उसके अलावा आपको रेसिडेंसी पोस्टिंग भी मिलती है। तो ये है नया सिलेबस, नया पैटर्न, जिसे INC ने चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम और सेमेस्टर सिस्टम कहा है। तो आपको ये सिस्टम कैसा लगता है आ, इसके बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और इसके बारे में अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो और हम इस पर ज़रूर वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे। इसका प्रोग्राम स्ट्रक्चर क्या होगा, एग्जाम्स किस तरीके से होंगे, और उसके अलावा फर्स्ट टू एट सेमेस्टर में जितने भी सब्जेक्ट्स या फिर कोर्सेस है उसका प्रॉपर सिलेबस क्या होगा, उसके अंदर का, मतलब अगर जनरल साइंस है तो उसमें क्या क्या सीखने को मिलेगा, या फिर नर्सिंग फाउंडेशन है तो उसमें क्या क्या सीखने को मिलेगा। अगर इस चीज़ पर आपको वीडियो चाहिए ज़रूर उस पर आप कमेंट करके बताइए। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो ने आपको हेल्प किया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए सभी नर्सिंग स्टूडेंट्स के साथ। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.